नमस्कार दोस्तों, Bharat ek soch देख रहे हैं आप। दोस्तों, यूपी में Akhilesh yadav और मल्लिकार्जुन खड़गे मिलकर खेल करने वाले हैं। कैसे यूपी में नरेंद्र modi को दोनों मिलकर पीछे ढकेलेंगे, ये हम आपको बताएंगे आज अपने इसी वीडियो के जरिए। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। दोस्तों, यूपी में Akhilesh yadav लगातार बीजेपी पर हमलावर हैं। इंडिया गठबंधन की बैठक में भी यह तय हो गया है कि राज्य स्तर पर सीट शेयरिंग का फॉर्मूला तय होगा। तो यानी कि uttar pradesh की अगर हम बात करें तो यूपी में सीटों का बंटवारा कैसे होगा, ये Akhilesh yadav की तरफ से तय किया जाएगा। दोस्तों, वहीं दूसरी ओर इंडिया गठबंधन की बैठक में मल्लिकार्जुन खड़गे को लेकर यह बात निकलकर सामने आई है कि उनको प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित कर दिया जाए। अब सवाल यहां पर यह उठता है कि दोस्तों कि Akhilesh yadav और मल्लिकार्जुन खड़गे मिलकर कैसे यूपी में खेल कर सकते हैं, इसी का विश्लेषण आज हम अपने इस वीडियो के जरिए करने जा रहे हैं। दोस्तों, मल्लिकार्जुन खड़गे दलित समाज से आते हैं। अगर इंडिया उनको पीएम पद का उम्मीदवार घोषित करता है तो जाहिर है दलित समाज का झुकाव इंडिया गठबंधन की तरफ ज्यादा हो जाएगा। Akhilesh yadav दोस्तों यूपी में पीडीए को लेकर साथ चल रहे हैं। बार बार वो कह रहे हैं कि दो हज़ार चौबीस में के चुनाव में पीडीए एनडीए को हराने जा रहा है। पीडीए यानी पिछड़ा, दलित और आदिवासी। तो अगर मल्लिकार्जुन खड़गे को पीएम पद का उम्मीदवार घोषित किया जाता है दोस्तों, तो Akhilesh yadav के पीडीए वाले फॉर्मूले को बल मिलता हुआ दिखाई देगा। दोस्तों, इंडिया गठबंधन मल्लिकार्जुन खड़गे के बहाने एक तीर से कई निशाने लगाने जा रहा है, खासकर uttar pradesh में। यूपी इसलिए क्योंकि लोकसभा चुनाव में यूपी सबसे अहम राज्य है, जहां से अस्सी लोकसभा सीटें आती हैं। यूपी में इंडिया गठबंधन को यूपी में कैसे फायदा होने जा रहा है, जरा ये भी समझिए। दोस्तों, मायावती यूपी में दलितों की बड़ी नेता हैं और मायावती ने इंडिया गठबंधन से दूरी बना रखी है। तो ये माना जा रहा था कि अगर मायावती अकेले चुनाव लड़ती हैं तो यूपी में दलितों का वोट बैंक बटेगा, क्योंकि दलित वोट बैंक मायावती का कोर वोटर माना जाता है। तो दोस्तों, अब सबकी निगाहें मायावती पर टिकी हैं, क्योंकि दुविधा मायावती के सामने भी पैदा होती दिखाई दे रही है। तो दोस्तों, अगर मायावती देश के पहले दलित प्रधानमंत्री के विचार को समर्थन देती हैं तो दो हज़ार चौबीस के लिए india allaiance यूपी में खेल करने जा रहा है। और अगर मायावती साथ नहीं आती हैं तो अपने कोर वोटर से दलित प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के खिलाफ वोट किस मुंह से मांगेंगी। तो दोस्तों, ऐसे में ना चाहते हुए भी मायावती को इंडिया गठबंधन के साथ खड़े होना पड़ सकता है। और यकीन मानिए दोस्तों, अगर ये सब जमीन पर होता दिखाई देता है तो हिंदी पट्टी राज्यों में प्रधानमंत्री modi का सपना चकनाचूर भी हो सकता है।
तो अब आप समझिए, दलित प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार Akhilesh yadav पी डी ए के साथ और मायावती यू पी में खेल होना तय समझिए दोस्तों। अब दोस्तों बात करते हैं मल्लिकार्जुन खड़गे की। कैसे खड़गे इंडिया गठबंधन के ट्रम्प कार्ड साबित हो सकते हैं। दोस्तों ये तो हो गई हिंदी पट्टी के राज्यों की बात। अगर मल्लिकार्जुन खड़गे पी एम पद का उम्मीदवार बनते हैं तो इसका सीधा असर दक्षिण की राजनीति पर भी पड़ता हुआ दिखाई देगा। दक्षिण के पांच ऐसे राज्य हैं जहां पर खड़गे congress को अच्छी खासी जीत दिला सकते हैं, सीटें दिला सकते हैं। और पिछले चुनावों पर नजर दौड़ाएं तो दक्षिण के राज्यों में congress पार्टी का अच्छा प्रदर्शन भी रहा है। दक्षिण में congress का चेहरा बन रहे खड़गे आठ भाषाएं जानते हैं, जिसमें से एक हिंदी है। देश के सबसे बड़े दलित नेताओं में से एक खड़गे रिकॉर्ड दस बार लगातार चुनाव जीत चुके हैं। दरअसल दोस्तों अब इसको ऐसे समझिए कि खड़गे और गठबंधन के नेता एक दूसरे के लिए कितना अहम है। एक तरफ खड़गे पी एम उम्मीदवार के तौर पर आगे बढ़ेंगे तो दूसरी ओर ममता बनर्जी, arvind kejriwal, नीतीश कुमार, Akhilesh yadav, तेजस्वी यादव, ये सब मिलकर खड़गे के लिए एक किले के तौर पर काम करते हुए दिखाई देंगे। खैर यू पी की सिर्फ बात करते हैं तो दोस्तों Akhilesh yadav और मल्लिकार्जुन खड़गे मिलकर एक बड़ा खेल कर सकते हैं uttar pradesh में। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो दोस्तों तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि जल्द से जल्द नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच पाए। बहुत शुक्रिया दोस्तों।